अब्ट्भ के लिए बट ब्टी प्यारी सी पोसाग है के लिए तो चलिए फ्रेंट्स मैंने इसको किस तरह से बनाया बतनाया है आपको बताते हैं आज हम लड्डू को पाल जीन के लिए बिंटर पोसाग बनाना सिकाते हैं किस तरह से देखिए गाइस मैंने इसमें देखिए दो कलर में उन ले हुई है एक ग्रीन कलर है और एक रेड कलर है और ये मैंने 10 नमर की सलाई ले हुई है तो देखिए आप चाय कलर कोई सा भी ले सकते हैं लेकिन मैंने ग्रीन और रेड लिया है इसमें देखिए मैंने इतनी पोसाग बना लिया इसमें समझाने के लिए कुछ था नहीं इसलिए क्योंकि बीडियो कापी लंगी हो जाती है इसलिए मैंने इतना बना लिया इसमें कुछ यह चान नमर के कानाजिन के लिए ड्रेस बना रही हूं मैं इसमें गेर में 120 फंदे हैं इसकी मैंने 5 1,2,3 3 और इसको काउंट नहीं करते हैं तो 3 सलाई का मतलब इस तरह से डबल कर देते हैं तो 6 सलाई मैंने बनाई है एक फंदे वाली हो गई है उसको मैंने काउंट नहीं किया है इसमें 6 सलाई बनाई है 6 सलाई बनाने के बाद मैंने सभी ये फंदे गठाए है तो 3 फंदे का 1 फंदा कर दिया है तो ये गठ गए हैं सारे फंदे तो हमारे पास यह 40 फंदे बच्चे हुए थे यहां पर यहां पर गठाने के बाद 40 फंदे बच्चे ले उसके बाद मैंने इतना सा बुल लिया है देखिए अगर आपके काना जी छोटे हों बड़े हों उसी साफ से यहां पर बनाया जाता है अगर ज्यादा छोटा लग रहा है तो कम कर बना सकते हैं तो मैंने इतना बना लिया है इसके बाद जो आगे है इसको मैं समझाऊगी किस तरह से बनाऊगी इस में जानकारी तो देखिए अब इसके बाद मेरे को क्या करना है किस तरह से बनाना है तो देखिए इतना मैंने बना लिया इसके बाद ये सीधी सलाई है और इधर से उल्टा होता है इधर से उल्टा होता है इस गेर में मैंने दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाया हुआ है इधर से भी औ और इधर से भी तो देखिए उल्टा इस तरह से बनाते हैं अगर आप उल्टा सीधा भी नहीं बनाना आता तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको भंदा डालना और सीधी सलाई कैसे बनाई जाती है उल्टी किस तरह से बनाई जाती है वो भी मैं आपको next वीडियो में बता दूँगी देखी उल्टा इस तरह से बुना जाता है कुछ नहीं है सारे पंदों को इसी तरह से बुना जाएगा इसलिए मैं इस सलाई को complete करके फिर आपको आगे बताती हूं क्या करना है देखें मैंने इस सलाई को उल्टा उल्टा बुनकर complete कर लिया है अब इधर से भी मेरे को उल्टा ही बनाना है इधर से भी क्योंकि दो सलाई बनानी है इसलिए हमें ये भी सलाई उल्टी ही बुननी पड़ेगी इसी तरह से देखिए इसी तरह बुनी जाएगी इसलिए मैं इसका सलाई को भी बुनकर कम्प्लीट करके फिर आगे बताती हूँ तो देखें गास मैंने ये दो सलाई कम्प्लीट कर लिए जब दो इस तरह से अगर दिखाई दे रही है तो इसका मतलब है कि चार सलाई उल्टी बनाई हुई है दो इदर से दो इदर से जब ये दो इस तरह से दिखाई देंगे तो देखें ये मेरा कम्प्लीट हो गाए अब मैं आगे क्या करती हूँ वो आपको बताती हूँ तो सबसे पहले ये 40 फंदे थे इसके बाद हमें कुछ इदर से और कुछ इदर से फंदों को उतार देना है बीच में से डिजाइन बताती हूँ आपको किस तरह से करनी है तो देखिए ये उल्टी साइड है देखिए एक दो दो फंदे ले रही हूँ में और इसको इस तरह से उल्टा ही बोर रही हूँ इसके बाद इसको उसी सलाई में वापस से ले लेती हूँ फिर इसी को और दूसरे फंदे को दुबारा से लेती हूँ दो फंदे लेकर फिर एक बन गया इसको भी इसी में बैक ले लेते हैं इस तरह से हम फंदों को उतारते हैं इसी तरह से दुबारा से बैक करके इसके साथ एक और फंदा ले लेते हैं दोनों पंदों को उल्टा बना देते हैं, इस तरह से ये अमारा उतरता जाता है, इसी तरह से, पंद्रे पंदे मैं इधर से उतारती हूं, पंद्रे ही उतारूंगी, तो बीच में दस पंदे बनाएंगे, बचेंगे उनकी आगे बताती हूं, तो पहले मैं उतार लेती हूँ फिर आपको बताते हूँ अब देखें गाज मैंने इधर से 15 फंदे उतार लिये हैं अब मेरे को बीच में 10 फंदे छोड़ने हैं तो एक, दो, तीन, चाहर, पांच, चाहर, साथ, आट, नो, दस दो, तीन, चाहर, पांच, चाहर, साथ, आट, नो, दस फिर मेरे को उतारना है इसी तरह से दो दो फंदे लेंगे और इसको बैक करेंगे इसी तरह से उतारने हैं इसी तरह से उतारेंगे उन को उतार गयाए पिर मैं आग बताती हूं क्या करना है तो दीखे गाइस ये मैंने इधर से भी और इधर से भी दोनों तरफ से फंदों को उतार लिया है बीच में दस पंदे मैं आगे के लिए बनाना बताऊँ आपको अब ये लाश्ट में बन फंदा बचाए इसको हम यहीं पर नोट लगा के को कट कर देते हैं अब देखे लिए यहां पर मैं नोट लगा के इसको कट कर दिया है तो इसको यह यहां से निकले न ही इसलिए थ्टूड़ा नीची की तरफ न काल दी को अब इस-तर कर द देखे यहां से कट कर देतन आप अब यह दिखाए भीने दे रहाएं पीचे के तरफ और यह स्थारे से अब यहां से मैं उन चैंज करूंगी और यहां लगा रही हूं यहां से देखिए क्योंकि इसको आगे भी तो बनाना यह तो किस्से बनाएंगे को तो मैं इस तरह से यह कि उन लगा लेक्व इसको हमें देखी मैंने इस सलाई को कम्प्लीट कर लिया अब इसी तरह से उल्टी उल्टी सलाई मेरे को तीन चार बुल लेने बुलने के बाद फिर बताती हूं तो देखेगास मैंने चार सलाईय बुल लीए फोर का मतलब होता है आठ सलाईय बनाना तो मैंने आठ सलाईय बनाईय तब ये फोर में डिजाइन दिखाई दे रही है इसके बाद अब मुझे पांच पंदों को बरना है और पांच को बनाना है तो इससे तो देखेगे अब क्या करना है एक दो तीन चार पांच पांच इदर है पांच पंदों को ये बनाना है पांच को मैं पिन में अलग बर लेती हूँ तो देखेए मैं इसमें पांच पंदों को बर के अलग कर देती हूँ 1, 2, 3, 4, 5 अब इनको मैं बाद में बनाऊए पहले इनी 5 को कंप्लेट करती हूँ तो उल्टा ही उल्टा बनाना है दोनों तरप से और इसको लम्मा करना है देखे इसी तरह से केवल उल्टा उल्टा बनाना है इधर से भी उल्टा ही बनाना है इधर से वह उल्टा इसलिए मैं इसको पूरा बना के पर कंप्लीट करके पर आपको बताते हूं तो देखें गैस मैंने इतनी लंबा इसको बना लिया है और इससी तरह से अब इसको उतार कर फिर इस साइड से बनाएंगे तो देखें इनको मैं उतार देती हूं पहले जैसे ही उतारेंगे दो फंदो को बनाएंगे उल्टा और एक बन जाता है इसके बाद इसको बैक लेते हैं फिर दवारा इसी तरह से पिर इसको दवारा से इसी में डालते हैं कि लिए घया जैसे पहले उतारे तो इससे तरह से उतारते हैं जायको ही पर भी उतार हो फंदों को से इसी तरह से उतारते में अब यहमार ₺ ऑ mm नोत लागा कि हम दागे को कट कर देते हैं बहुत ही तरीके से में ब्ताः है Catholic में आगया होगा इसको बनानी में में जिकत नहीं होती है आप भीसे है शरो तरीकिक से आसाली से बना सकती है इसको में अंदर डीए बाध में , अभी यह से हम कि इसलों को सलाही में बरेंगे इक करके बाद में निकलने हैं क्योंकि कहीं पंदा निकलना जाए इस तरह से में पंदेवलने अब इस उनको जैसे पहले जोंट किया था इसी तरह से लगाँ में इस तरह इसी तरह उल्टा बुनना है जैसे पहले बुना था इसी तरह से अब भी उल्टा बनाना है दोनों धरप से दोनों तरप से उल्टा बनाना इसलिए मैं इसी तरह इसको भी पूरा बना लेती हूं फिर आपको बताते हूं तो देखिए गास मैंने ये भी कंप्लीट कर लिए ये दोनों बराबर हो गई है अब मैं इस तरह से इसको उतारा इसी तरह से इन फंदों को में उतार लूँए तो देखिए गास ये बन कर कंप्लीट हो चुकी है बनने के बाद कुछ इस तरह से य यह मैं इस तरह से दागा डालूँगे तो देखिए मैंने यह दागा डाल लिया है तो मुझे क्या करना है विसमें इसमें यह सीधी सेड़ है और यह इधर से उल्टी है तो मैं उल्टी तरप से जो फंदें इनमें डालती जाऊंगे ऐसे डालना है मुझे यह फंदे हैं इसमें इस तरह से दागा डालना है क्योंकि यह हम खीच के बांद देते हैं इसलिए इस दागे को डाला जाता है कि इस तरह से मैं इसमें पूरे में दागा डाल देते हैं अब मैं इधर से कट कर देती हैं और इधर से कट कर देती हैं दोनों तरफ से हम नोट लगा लेते हैं चाहिए तो आप इसमें मोती भी डाल सकते हैं जैसे कि यह फंदों में होगे निकलेना अब हम इसको कीचेंगे तो हमारा इस तरह से यह गेरा जाएगा अब आउगाो क्यों प्रहें आए आए यानि इसमें अलाग से ना कोई कोठी बनानी पड़िए ना कुछ जिस तरह से हमें पहले शूर्ट कपले से पूसाख बनाते उसी तरह से यह बूल से भी इसको कंदों पर इस तरह से इसको पैना के भी कि दिखाऊंगे मैं जिससे आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा कि देखिए मैं लड्डू को पाल जिनके लिए इसको पेना के दिखाती हूं कि किस तरह से कि देखिए कि इस तरह से डालना है पीछे की तरफ और ये नीचे होके कि प्यारी लग रहे है मेरे काना जी देखना इसकी इस तरह से करें हमें है